Sharnam गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
बौद्ध धर्म में कहा गया कि ध्यान हमेशा कम समय का होना चाहिए, लेकिन बार-बार करते रहना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि बार-बार करें लेकिन समय कम रखें। ऐसा करके ध्यान अच्छी तरह से हो पाएगा। फिर ऐसा करते करते दो समय बनाकर, एक जो ध्यान कर रहे होते हैं, दूसरा ध्यान से जब निकलते हैं। इसलिए ग्रंथों का अध्ययन करना बहुत महत्वपूर्ण है। जब तक ग्रंथों का अध्ययन नहीं करेंगे तब तक बुद्धि का विकास नहीं हो सकता, बुद्ध का विकास नहीं हो सकता। ऐसे ही कम समय में हम कई बार ध्यान करेंगे तो बुद्ध की प्राप्ति होगी। जैसे बौद्धाचावातार में प्रवचन सुन रहे हैं, सुनने के बाद जब आप घर वापस जाएंगे तो चार समय बनाइए, सुबह, दोपहर, शाम और रात के समय बनाए जाते हैं। लेकिन कम से कम सुबह उठने या जागने के बाद ध्यान लगाकर अपने आत्मबल को बढ़ाने की कोशिश करें। तो इसीलिए ध्यान करने के समय की जो बात है वो ज्यादा जरूरी नहीं है, बल्कि नंबर ज्यादा रखने की बात है। आचार्य शील के ग्रंथों के अनुसार ध्यान करना चाहिए। ध्यान करने के बाद समापन प्रार्थना से होना चाहिए, जो अपने पुण्य है समाधि में अपने प्राणियों को अर्पित करना चाहिए। जहां तक ध्यान करने की बात है वो अपने अनुसार कम या ज्यादा करें। ध्यान करते समय धार्मिक कल्पना अपने समक्ष भगवान, मुनि और भगवान विराजमान है ऐसी श्रद्धा रखें। बाकी ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। फिर ऐसा अभ्यास ध्यान जो है वो साल से साल, महीने से महीने करते जाएं तो उससे जरूर एक परिवर्तन अपने जीवन में आएगा और लाभ होगा। यहाँ बौद्धाचावातार का शुभारंभ कर रहे हैं, जो पेज नंबर उनसठ में है। इसमें कहा गया कि बौद्ध को अच्छे से समझने के लिए तथागत हूं। कहा गया कि बौद्ध चित्त रूपी रत्न को अच्छी तरह ग्रहण करने के लिए मैं तथागत हूं। सब धर्म और गुसागर पुत्रों की पूजा करता हूं। यहाँ पाठ करते हुए और इस श्लोक के विषय में इससे पहले भावना क्रम में जो बताया गया था कि भगवान बुद्ध हमारे आसपास स्वयं विराजमान होते हैं, ऐसा जो रत्न वाले बौद्ध चित्त हैं, जैसे कि उसके प्रति बौद्ध धर्म धारण करने के प्रति जो धर्म है, खास करके जो तीसरा और चौथा सत्य है, ये धर्म है।
ऐसे बुद्ध धर्म संघ के प्रति जो अपनी ओर से वस्तुओं के प्रति उनकी पूजा करते हैं, पूजा करने का जो साधन है उनके माध्यम से इस समाज में जितने भी पवित्र जल हैं, जो भी सुंदर फूल हैं, सुंदर फल हैं, रत्न हैं, सब मैं उन्हें समर्पित करता हूं। सब कुछ दीक्षा के तौर पर आपको प्राप्त हो चुका है। ये पांचवा श्लोक और छठे श्लोक में लिखा गया है कि इन वस्तुओं का मन में ध्यान करते हुए उनके सुपुत्रों को अर्पित करता हूं, इन श्रेष्ठ वस्तुओं को अर्पित करता हूं। एक तो यहाँ पूजा के साधन जो होते हैं वो ध्यान के माध्यम से ध्यान के साधन होता है। एक साधन होता है जो खरीदी चीज होती है। दोनों ही साधन को वो पूजा के समक्ष सातवें जो श्लोक हैं वो ये कि मैं निर्धन हूं, मेरे पास पूजा करने के लिए व्यवस्था नहीं है, हे नाथ मेरी श्रद्धा को स्वीकार करें। जैसा कि कहा गया है नवीन श्लोक में कि तुम्हारे ऐसा करने से मैं निर्भय हो पाऊंगा और प्राणियों का हित करूंगा, लेकिन पापों को नष्ट करूंगा। तो ये जो संकल्प है वो उसमें बिना किसी भय के कहा गया है। बिना किसी भय का मतलब होता है कि गौरव होना, फक्र होना, मन में उत्साह होना। जैसे कि यहां अपने शरीर को भी समर्पित करने की बात होती है, जैसे कि शरीर को समर्पित करने की बात है। शरीर पर अगर हक है तो खुद का ही है, अपने जुबान है, अपने मन है, ये सभी अपने काबू में है। ये स्वयं अपने पास है, किसी और के पास नहीं है। ये जो अपना शरीर है वो बुद्ध धर्म के पास समर्पित करते हुए कहना चाहिए कि मैं आपके समक्ष जा रहा हूं, मैं आपके शिष्य के रूप में जाऊंगा, मैं दूसरों का कल्याण करने जाऊंगा, मैं अपने शरीर को सेवा के लिए लगा रहा हूं। जैसे कि नागार्जुन के माध्यमिक रत्नामाला में कहा गया कि बौद्धाचावातार में कहा गया कि जल, वायु आदि प्राणियों के हित के साधन के रूप में खुद को देखें। ऐसे ही अपने आप को समर्पित करने के लिए आप खुद को देखें, जैसे कि पहले के पापों को नष्ट करके आगे के पापों को नष्ट करने का संकल्प लें। यह प्रायश्चित के तौर पर भी आपकी मदद कर सकता है। अगर पाप के प्रति पछतावा हो, ऐसा संकल्प लेना चाहिए। अब इसके बाद जैसे कि दसवें जो श्लोक हैं, तो दसवें श्लोक में रत्नों से सुंदर, मोतियों से जड़े विधान है और संगमरमर का फर्श है। जैसे कि पाठ करते हुए परम पावन जी द्वारा कोई भी श्लोक ना छूटते हुए पाठ करते गए हैं, क्योंकि ये सब भारतीय परंपरा के अनुसार सामान कहलाते हैं। सुगंधित जो धूप आदि से पूजा पाठ करते हुए दस ग्यारह जो श्लोक तथागत के पुत्रों से अत्यंत खुशबू से भरे कलशों और सुंदर गीतों के साथ प्रणाम अर्पित करूंगा। तो बारहवें श्लोक में वस्त्र अर्पित करने की बात होती है। पहला वो जो भिक्षु के रूप में या सन्यासी के रूप में है।
जो बौद्ध स्तर या देवता के रूप में या ग्रस्त के रूप में जो है, उनके अनुसार, उनके लिबास के अनुसार, उनके अपने जो वस्त्र हैं उसके अनुसार अर्पित करने की बात है। और इसके बाद जैसे सुगंधित जल होता है वो भी पहुंचने की बात होती है। जैसे कि भारतीय परंपरा है, सन 1956 में जब भारत में पहली यात्रा के समय आमंत्रित किया गया था तो किसी एक मंदिर में इस तरह से पूजा अर्चना की गई थी। मुझे इसकी जानकारी नहीं थी, तो सुगंधित जल मेरे हाथ में रखा गया था। वो जानकारी ना होने के कारण मैंने पी लिया था। ऐसे श्लोक का पाठ करते हुए यहाँ से आखिर में जो कि ये सभी झंडा आदि जो भी पूजा के साधन तथागत बुद्ध मुनि के समय अर्पित करता हूँ। यहाँ इसके बाद 20वें श्लोक से आरंभ हो रहे हैं। इसके बाद कई प्राणियों को आनंद देते हुए सुंदर संगीत भी प्रस्तुत करूंगा। तो यहाँ से जैसे बताए गए हैं, यहाँ तक पूजा के साधन जो आपके समक्ष हैं उसकी बात हो रही है। इसके अलावा कई साधनों और संगीतों के द्वारा प्राणियों को आनंदित करूंगा। मन के द्वार का ध्यान करते हुए पूजा के जो साधन हैं वो कल्पना के तौर पर बताए गए। इसीलिए स्वयं अपना जिस्म है और अपना मन है, ये तीन द्वार भगवान बुद्ध के समक्ष अर्पित करने की जो बात है उन्हें पूजा के साधन मानते हुए अर्पित किए गए हैं। सभी रत्नों की लगातार वर्षा होती है। इससे पहले मंजू घोष जैसे लोग पूजा करते हैं, वैसे मैं भी पूजा करता हूं। मैं उनके गुणों के साथ उनकी शक्ति के लिए पूजा करूंगा। मैं त्रिकाल और अन्य संख्या में तथागत प्रणाम करता हूं। सभी मंदिरों और मुनियों को प्रणाम करता हूं। मंदिरों का मतलब जो यहाँ जितने भी बुद्ध के तीर्थ स्थल हैं उन्हें याद करते हुए ऐसे ही बुद्ध की ज्ञान की प्राप्ति से पहले जो शिष्य अभ्यास कर रहे थे उन स्थानों को याद करते हुए वंदना करता हूं। जैसे कि प्रज्ञा पारमिता में कहा गया, उसमें कहा गया कि हमारे चित्त का जो स्वभाव है वो निर्मल होता है, उसमें कोई क्लेश इत्यादि उत्पन्न नहीं होता। तो उत्तर तंत्र या शून्यता या स्तुति आदि ग्रंथों में कहा गया कि जो हमारी शून्यता है उसका आधार वहां पर जो प्रज्ञा है उसको कहा गया है। उसकी स्थिति निर्मल होती है। जैसे कि समय अलंकार या फिर ग्रंथों में जहां तक का तंत्र का अभ्यास करने की बात की जाए तो ज्यादातर हमारा जो विषय है या बिंदु है उसको मूल रूप से आधार मानकर अभ्यास किया जाता है। जैसे पहले धर्मचक्र के उपदेश में चार सत्य के बारे में बताया गया और द्वितीय धर्मचक्र परिवर्तन में मार्ग सत्य के बारे में व्याख्या की गई। खासकर की जो हमारे विषय बिंदु हैं इनके बारे में बताया गया है। अगर उत्तर तंत्र की बात की जाए तो उसमें नौ उदाहरण और नौ अर्थों द्वारा समझाया गया है।
द्वितीय धर्म चक्र के उपदेश के समय भी ऐसा कहते हैं कि जो हमारी प्रज्ञा है, अर्थात जो हमारा चित्त है, उसकी शून्यता को बार-बार उत्पन्न करना चाहिए और ज्यादा फैलाने की कोशिश करनी चाहिए। तो जब कल अभिषेक होगा उस समय इनके बारे में विस्तार से बताया जाएगा। तो इसलिए भारतीय विद्वानों के द्वारा दिए गए जो ग्रंथ हैं उनको आधार मानते हुए उसके ऊपर आपको महामुद्र या गोय समाज जैसे किरण पोचे के ग्रंथ में कहा गया और नालंदा के पंडितों के द्वारा जो व्याख्या की गई तो वो लगभग एक जैसी ही देखने को मिलती है। उनका अध्ययन करना चाहिए। और द्वितीय धर्म चक्र में कहा गया कि जो हमारे चित्त की प्रकृति है, जो स्वभाव से शून्य है, तो उसे बढ़ाते रहना चाहिए। इसको अंकित किया जाता है कि जो हमारी शून्यता है या जो उसके सिद्धांत हैं उनको प्रमुख रूप से रखते हुए हमारा प्रयास प्रकाश पर होना चाहिए। तो प्रयास में बौद्ध चित्त को साथ रखना चाहिए और प्रज्ञा के रूप में जो हमारी शून्यता है उसकी वास्तविकता को जानकर अभ्यास करना चाहिए और साथ-साथ हमेशा रखना भी चाहिए, क्योंकि जो शून्यता को प्राप्त हुई हमारी प्रज्ञा है वो हमारे जो वो हमारे जो क्लेश इत्यादि हैं उनको नष्ट करने का काम करती है। जो हमारी स्वयं या स्वार्थ की भावना है उसे नष्ट करने का कोशिश करती है। इसलिए शून्यता का अभ्यास केवल समाधि आदि लगाने से संभव नहीं हो सकता। उसके लिए बहुत सारी चीजों की आवश्यकता होती है, क्योंकि शून्यता हमारे दो प्रकार के आवरण हैं, दो प्रकार के आवरणों को नष्ट करने में सहयोग करती है और इसके लिए हमारी जो प्रेरणा है, हमारा जो मोटिवेशन है, वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो इसलिए शून्यता का पूर्ण रूप से जो काम है या जो उसकी शक्ति है वो आवरण को नष्ट करने के लिए होती है। शून्यता का अभ्यास तब तक नहीं किया जा सकता जब तक प्रज्ञा का सहयोग नहीं होगा। यहां शून्यता का अर्थ ये नहीं कि कोई खाली चीज है, हालांकि शब्द से ऐसा लगता है। यहां स्वभाव को समझना चाहिए। शून्यता का सिद्धांत हमारे जो क्लेश आवरण को नष्ट करने के लिए किया जाता है, जो हमारे क्लेश हैं उनको नष्ट करने का ये एक उपाय है। चक सूक्त में भी कहा गया, नागार्जुन द्वारा जो चक सूक्त है उसमें भी इस प्रकार के क्रम के बारे में बताया गया है। जो मूल माध्यमिक और चक सूत्र हैं उन दोनों को साथ-साथ पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने कहा कि भगवान बुद्ध का जो दर्शन है या धर्म है उसे हमेशा जांच पड़ताल के रूप में देखा जाना चाहिए, उसका परीक्षण करना चाहिए। तो भगवान बुद्ध के दर्शन का मतलब क्या है, उसकी जरूरत है कि नहीं, इसकी आवश्यकता क्या है, इस प्रकार अपने चित्त को रखना चाहिए। ऐसा कहा गया कि जो कम बुद्धि वाले लोग होते हैं वो श्रद्धा रखते हैं कि भगवान बुद्ध ने ऐसा कहा या लामा ने ऐसा कहा, वो सब श्रद्धा रखते हैं और कुछ ज्यादा अभ्यास नहीं करते। और जो तेज बुद्धि वाले होते हैं, जो तेज प्रज्ञा वाले होते हैं, तो वो ऐसा नहीं मानते कि लामा ने कहा या भिक्षुक ने कहा या फिर भगवान बुद्ध ने कहा। ऐसा ना मानकर वो ये सोचते हैं कि ये जो भगवान बुद्ध का ग्रंथ है इससे फायदा क्या है, अभी के लिए क्या फायदा है, क्या अंत के लिए फायदा है, ये भी सोचते हैं। ये बात सत्य है कि नहीं इसकी जांच पड़ताल करते हैं।
अगर उनको आवश्यकता है या उसकी जरूरत दिखाई पड़ जाए, उसके बाद वो उसमें श्रद्धा पैदा करते हैं। जैसे हरिवृद्ध ने अभी समय अलंकार की टिप्पणी की, उसमें कहा गया कि ये जो महायान के श्रोता हैं, जो उनके शिष्य होते हैं, वो प्रखर बुद्धि वाले होते हैं, ऐसा उन्होंने कहा। अगर ऐसा मान भी लें कि ये तो भगवान बुद्ध ने कहा है, सब कुछ ठीक है, तो ये ठीक नहीं है। दूसरे जो शास्त्री हैं उन्होंने क्या कहा, उनकी भी बातों का वहां आकलन करना चाहिए कि ये सही है या नहीं है। बौद्ध चित्त के दो तरीके होते हैं, तो दो प्रकार के बौद्ध चित्त को जानना चाहिए, चाहे मुस्लिम धर्म हो, चाहे ईसाई धर्म हो, चाहे हिंदू धर्म हो या कोई भी धर्म हो, उसमें लोगों को प्रेरित करने के लिए उसमें प्रवचन दिया जाता है। लेकिन भगवान बुद्ध का दर्शन ऐसा है जिसमें यह कहा जाता है कि आत्मा नहीं है। जैसे कि प्रज्ञा पारमिता और सूत्र में कहा गया कि हमारे जो पांच स्कंध हैं वो स्वभाव से शून्य हैं, रूप से हटकर कोई शून्य नहीं है। इस प्रकार से प्रज्ञा पारमिता के ग्रंथों को देखें तो ये शून्यता को दर्शाता है, रूप ही शून्य है और शून्य ही रूप है। ये जो प्रज्ञा पारमिता में कहा जाता है, ये शून्यता को निश्चित शून्यता को दर्शाता है। तो बिना किसी धर्म के किसी वस्तु को अगर माने तो शून्यता के मद्देनजर वो सही नहीं है। किसी ना किसी वस्तु या चीज पर शून्यता को देखने की आवश्यकता होती है। तो शून्यता जो है वो विशेषता है। विशेषता किसी चीज या वस्तु की होती है, चाहे वो रूप हो, चाहे वो गंध हो, चाहे वो रूप की शून्यता हो। तो शून्यता एक प्रकार की उसकी विशेषता होती है। तो ये दोनों चीजें समझनी चाहिए। विज्ञान ने अभी इसका प्रशिक्षण किया है। विज्ञान के अनुसार और चित्र मात्र का जो सिद्धांत है उसके अनुसार ये एक जैसी ही दिखाई देती है, एक जैसे सिद्ध होते हैं। जब उनका प्रशिक्षण हम करते हैं तो वो अपने से कभी अस्तित्व में नहीं आते, अपने से स्वयं में उसका अस्तित्व देखने को मिलता ही नहीं है। इसी तरह से आज के जो वैज्ञानिक हैं वो भी सिद्ध करते हैं कि अपने से कोई चीज सिद्ध नहीं होती है, बहुत सारे परमाणु से मिलकर बनी होती है। हालांकि जो भी वस्तु है वो दिखाई तो देती है, लेकिन उसका अस्तित्व होने का तरीका क्या है ये देखने को नहीं मिलता। इसी बात को कहा जाता है कि यही शून्यता है। जैसा कि कहा गया है कि शून्यता ही रूप है, रूप ही शून्यता है। जैसे कि नागार्जुन ने कहा कि शून्यता का अर्थ यहां है कि जो निर्भर होकर अस्तित्व में आया, इस वजह से उस शून्य को कहा गया है।
ग्रंथों में कहा गया कि अगर वो स्वयं से सिद्ध होती तो उसके लक्षणों को हम कह सकते थे कि ये चीज है, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिलता। तो ज्यादातर जो चीजें हमारे विचारों के द्वारा आरोपित की जाती हैं, अगर वो अर्थ से सिद्ध होती तो फिर वो बिना किसी हेतु के उत्पन्न हो जानी चाहिए थी, क्योंकि वस्तुएं तो हेतु पर निर्भर होकर ही उत्पन्न होती हैं। कोई भी चीज जो उत्पन्न होगी तो या तो वो निर्भर होकर उत्पन्न होगी या फिर बिना निर्भर के उत्पन्न होगी। उत्पन्न होने के दो ही तरीके हो सकते हैं, जैसे कि वस्तुओं को दो भागों में बांटा जा सकता है, एक और अनेक। जितनी भी वस्तुएं हैं, जितनी भी चीजें हैं, वो दो भागों में ही बांटी जा सकती हैं। और बाकी की चीजें अगर हम सोचें तो बिना निर्भर के कोई भी चीज अस्तित्व में नहीं होती। मैंने कहा था कि अगर माध्यमिक दर्शनों को सामान्य रूप से देखा जाए तो एक और अनेक को जो सिद्ध करने की व्यवस्था है, उसी प्रकार से सारे धर्मों को सिद्ध करते हैं। भगवान बुद्ध ने कहा कि स्वभाव से सिद्ध नहीं है, इसका अर्थ है कि बिना हेतु के वस्तु अस्तित्व में नहीं है। इसीलिए कहा गया कि स्वभाव से सिद्ध नहीं है, तो प्रतिसंवाद होने के कारण भगवान बुद्ध ने कहा कि स्वभाव से सिद्ध नहीं है। तो इस आधार पर देखें तो रूप शून्य है। रूप शून्य का अर्थ है कि वो निर्भर होकर अस्तित्व में आया है। जैसे कि हम जब किसी चीज को देखते हैं तो हम जैसा देखते हैं वो वैसा अपने अस्तित्व में सिद्ध नहीं होता। अगर स्वभाव में सिद्ध होता तो दूसरों पर निर्भर होने की आवश्यकता नहीं होती। अगर स्वभाव में सिद्ध नहीं है, इस वजह से वो दूसरों पर निर्भर होता है। स्वभाव से वो ढूंढने से नहीं मिलता, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो नहीं है। इसी के आधार पर हम कह सकते हैं कि हमारी सोच के अनुसार या जो हमारी मिथ्या दृष्टि है उस हिसाब से उसे अर्पित किया जाता है। तो इसी प्रकार बहुत से हेतु के कारण वस्तु सिद्ध होती है। जैसे प्रज्ञा पाठ के सूत्र में कहा गया था कि रूप ही शून्य है या शून्य ही रूप है। यहां रूप के शून्य होने का अर्थ है कि रूप की जो शून्यता है उसके बारे में सोचा जा रहा है, ना कि सारे के सारे जो धर्म हैं या शून्यता है उसके बारे में सोचा जा रहा है। जैसे कि भगवान बुद्ध की बात करें तो भगवान बुद्ध भी शून्य हैं। तो यहां कहने का अर्थ यह है कि शून्य स्वभाव से सिद्ध नहीं है। जितनी भी वस्तुएं हैं वो स्वभाव से सिद्ध नहीं है, और जब स्वभाव से सिद्ध नहीं है तो बहुत सारी चीजों पर निर्भर होना पड़ता है। जैसे कि भगवान बुद्ध ने मूल माध्यमिक कलिका में कहा है कि जिस भगवान बुद्ध को हम बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं या बहुत ही पूजनीय मानते।
Sharnam गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।